जैसे किष्णा निलम के किचेन में आपका स्वागत है आज बना रहे हम दिपावली इसपेसल मौहन थाल मौहन थाल बनाएंगे हम अलग त्रीके से ना तो मावा डालेंगे ना मिलक पावडर डालेंगे वह एक दम दानेदार और मौह में जाते एक खुल साय इत्ती ज्यादा टेस्टी बनके तियार होईगी तो चलो बनाते हैं महौन थाल बर्फी बनाने के लिए हम यह दो कटोरी बेशन ले लेंगे यह हमने दो कटोरी बेशन लिया है अब इसमें हम दूद डालेंगे तीन बड़े समझ दूद डाल देंगे अब डालेंगे हम गी तो गी भी हम तीन बड़े समझ डाल देंगे गी और दूद हमें बरोबन लेना है यह भी हमने तीन चम्मच डाला है अब इसको हम मिलाएंगे हलके हलके आतों से यह देखिए हमने बेशन घी और दूद को अच्छे से मिला लिया है यह देखिए तो इसे हम दस मिनट की रेश्ट के लिए रख देंगे यह देखिए दस मिनट हो चुकी है अब इसे हम ग्रेंडर जार में जालकर पीश देंगे विश्ची ज्यादा देर नहीं पीशना है दो एक बर चलाना है मिक्सी को ज्यादा नहीं चलाना है आप चाय तो इसे चलनी है उसमें डालकर छाम सकते हैं लेकिन मैं इससे थोड़ा ज यहाद को इसको यह कि दो बार चलाए है आप पाडंश जाधा मधान च नहींदे अग्रीस हो एक के ने अच्छे में इस तरह करें हमें इसके दाने चीहें बारिक बारिक आप बनाएंगे परकार सनी है पड़े हम चासनी बना रहे हैं तो यह हम एक गटोरी चीनी लिए है 2 घ्रील के लिए तो चीनी ली आ अधा गत्रूरी पानी 5 पाने इतना डालना है कि जादा नी डालना है चीनिव को अच्छे से मेल टोमने देंगे इलाइची डाल रहे हैं दा तरीसी कुट्यू भी तो हमें एक तार की चासी ने बना ली है बनानी है तो हम चेक कर लेंगे अभी थोड़े देर और पकने देंगे अब चेक करेंगे हम कि हमारे एक तार की चासी बन गए क्या यह देखिए एक ताद बनने लग गया है यह देखिए विसम इस तरिके की चाहिए हमें गेश बंद कर देंगे आप चाये तो चाशनी बाद में भी बना सकते हैं कि तुरंत के तुरंत हम डाल देंगे ज्यादा समय नहीं लगेगी यह हमने कड़ाई ली है और गेश चालू कर दिया है अब डालेंगे हम इसमें घी तो यह हमने एक कटोरी घी लिया है यह चूटी कटोरी है अब डालेंगे हम इसमें एक कटोरी घी डाल दिया थोड़ा बचाया है और इसे हम घी को मेल्ट होने देंगे घी अमारे अच्छा से मेल्ट हो चुका है अब डालेंगे हम हमारे बेशन जो हमने पहले से तियार करके रखा था इसको हम मिला लेंगे इसे हम चलाते रहेंगे छोड़ना नहीं है और इसे हम धीमी आज पर भूंच लेंगे यह देखिया हमको बेशन को भूंचते हुए है चाय से पाच मिनट हो चुकी है और इसका हलका सा कलार भी चेंच हो गिया है अब डालेंगे हम जोगी बचा के रखा था वो डाल देंगे चाय से पास मिनट तक और भूंचाई कर लेंगे हमें इसकी अच्छे से भूंचाई हो जाए और अच्छे से कुष्वा आने लग जाए अच्छे से भूंचाई होता है गी भी चोड़ देगा यह देखिए हमारे बेशन अच्छे से भूंच चुका है और घीवी छोड़ दिया इसने और इसका कलर भी चेंच हो गया है इस मौन थल में हम मावा निडानने वाले मिलू पावडर निडानने वाले हम डालेंगे इसमें एक कटूरी दूर्ट थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे एक चमस दूर्ट दालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे एक साथ में दालना है सारा दूर्ट बापिस हम एक चमच दूट डालेंगे इस तरीके से बनाओगे तो आपको मावा या फोया या पाउडर डालने की जूरती नहीं पड़ेगी एक दम दानेदार बनके तियार होगे आपका मौन्धाल सारे दूद हमको एक साथ नहीं डाललें थोड़ा डालना फिर चलाना फिर चलना तो आपको मौन्धाल एक दम दानेदार बनके तियार होगे और अब इससे हम चलाते रहेना है जब तक हमारे दूझ को अच्छे से सोकने लेखोटा की सबवाए लेतगा में अजयाए 5 10 10 जब तक चलाएंगे जब तक दूद को सोक लिए इसके दाने दाने दिखने लग जाए यह देखिए दाने दाने दिखने लग गया न अ इस तरीके से बनाओं गया तो मौन धाल रटू दाने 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 बनके त्यार होगेंगे आप कोई पता है कि अथे आप डालें में लग खासनी जो हमें पहले से बनाना के रखी ती अब मिलाएंगे हम चासनी के साथ यह देखिए हमने बेसन और चासनी को अच्छे से मिला लिया है एक मिनट के लिए इसे हम एक मिनट के लिए और पकाएंगे के हमारी बेसन चासनी को सोकने ले हलका ज़्यादा देर नहीं चलाना है यह देखिए कि दाने दार देख रहे हैं दाने दाने देख रहे हैं यह देखिए एक मिनट तक हम ने इसे आप पिस से बुंज लिया है पका लिया अब यह होगी है बर्फी जम्ना लाएं अब इसे हम ज्यादा नहीं पकाएंगे के संळिंगे वेन लिए और हुने लगा लगे ये देखिए अमने निकाल लिए और कितने दाने दिखी रहे हैं इसमे सेट कर लेंगे यह दğimizेशा हमने सेट कर लिए अब इसे हम अ है इसे हैसे घंडा होने देंगे यह देखनो कि हमारे मोंथ्खावबरपी अच्य से सेट हो गए हैब इसे हम कट कर लेंगे कि इस तरीके से हम कट करेंगे तो यह देखिए हमने कट लें अब इसे हम निकाल लेंगे यह देखिए हम निकाल लेंगे कि यह दिखिए सारे हम मौन्थालवर पर निकाल लेंगे यह देखिए हमने सारे मौन्थालवर पर निकाल लिया है और कितनी अच्छी है आपको दिखाते हुए यह देखिए दाने दार बन के तियार होई न तो अब इसमें हम पिस्ता लगा देंगे हलका हलका हमने इसे पिस्ता से सचाई है आप चाहिए तो चादनी के बरक से भी सचा सकते हैं तो फ्रेंड यह हमारी मौन्धाल बरफी बन के तियार है मैं आपको एक बरफी तोड़ के भी दिखाती हूं किती जानेदार बन के तियार हुई है यह देखिए बताए नहीं सकते हैं कोई कि इसको आपने गह में बनाई है यह देखिए इस मौन्धाल की एक खास बात है इसको दस या पंदरा दिन के लिए बना कर रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब मौन्धाल को तो आज की मौन्धाल रहे इस भी कैसी के लगी कमेट करके बताना लाइक करना सेर करना सब्सक्राइब करना मिलते एक नए वीडियो के साथ बाइबाइब